मम्ताव एनरजी के लिए विपवश का रास्ट्य चेहरा बनने की राह नहीं ओभी आसान जाने इसकी वज़ा किसी ने सच कहा है कि सियासत इस कदर आवाम पर एहसान करती है कि पहले आखे छीन लेती है फिर चश्मेदान करती है और ये चंद लाइने सटीक बेटती है बंगाल में हुए सियासी घमासान पर क्योंकि ममता बनर जी की प्रचंड जीत के बाद बंगाल में वही हुआ जिसकी आशंका थी जीत के बाद सही नंदिग्राम में पहले बीजेपी दफ्तर में तोड़ फोर की गई और इसी के साथ साथ कई हिस्सों में आगजनी और हिंसाय देखने को मिली इस हिंसा में अलग जीतिक गलियारों में कार्टे विजह सकती है नवसकार मैं हूं कार्जोन नरायन और आप देख रहे हैं भारत एटनाई पशिम बंगाल की जीत में बेशक ममता डबल शतक पार कर गई हो लेकिन विपक्ष का राष्टिये चेहरा बनने की रहा उसके लिए आसाम नहीं होगी क्योंकि 3-78 खेल दीदी के रास्ते का रोड़ा बन सकता है पहले रिपोर्ट देखिए फिर चुनावी समिकरण का पूरा गट जोड आपको समझाते हैं पश्यम बंगाल के चुनावी महा सफर में तो ममता डीदी ने डबल सेंचुरी पार कर ली लेकिन 2024 लोगसभा चुनाव में दिल्ली के रास्तों की जो मैपिंग ममता डीदी ने तयार की वो उसके लिए इतनी भी आसान नहीं है क्योंकि 3 से 78 के स्खेल में अगर देखा जाए तो कई बॉल बंगाल में बीजेपी की और से चुने गए कई रास्ते भी होकर जाती है बीजेपी की सबसे बड़ी शूर्वी चुनावी जोड़ी को बड़े अंतर से मात दे कर ममता बनर जी बेशक विपक्ष की एक प्रभावशाली और ताकतवर नेता के रूप में उभर कर सामनी आई हो लेकिन राश्ट्रे स्थर पर विपक्षी नेत्त्त की कमान थामने के उनकी रहा असान नहीं है लगातार चुनावी नाकामियों के बीच राश्ट्रे स्थर पर बीजेपी को रोकनी के लिए विपक्षी गोलाबंदी की पैरोकारी करती रही तो ऐसे में कॉंग्रेस खुद दीदी की दिल्ली की रहा रोकनी में कसर नहीं छोड़ेगी वही कुछ इलाकों के बड़े नेताओं की ममता के नितित्थ की रहनुमाई को साध्गी से स्विकार करने की हिचक भी इसमें अर्चन बनेगी क्योंकि बंगाल में जो हुआ वो भी किसी से चिपा नहीं वो हमें हत्रब करती हैं चिंता में डालती हैं क्योंकि शायद ऐसी घटनाएं भारत के विभाजन के समय मैंने सुना था लेकिन उस आजाद भारत में अब चुनाओं के नतीजों के पश्चात इतनी आसाहिश्चन नुक्ता इन टॉलरेंस हमने आज दिन तक नहीं देखा है कारे करताओं पर जो प्रहार हो रहा है उसको व्यक्तिकत रूप से देखने के लिए और उन कारे करताओं के साथ इस विपत्ति काल में खड़े हो करके प्रजातांत्रिक तरीके से इस लड़ाई को लड़ने के लिए भारतिय जन्ता पाटी कृच्च संकल थे क्योंकि बंगाल चनाओं में बीजेपी के 200 सीट के साथ जीत के दावे की जैसी ही हवा निकली वैसी हो उत्सव में कुछ छोटी शेत्रे नेताओं से लेकर जानकारों ने ममता बेनर जी को 2024 के लोगसभा चनाव के लिए विपक्ष का चनावी चहरा बनाये जाने की भविश्यवानी शुरू करती लेकिन चनाव नतीचों के उत्साह में शुरू हुई ऐसी भविश्यवानियों सेतर राश्ट्रे स्तर पर विपक्षी विकल्प और उसका एक विश्यश चहरा बनने का सियासी सविकरन इतना भी आसान नहीं है इसमें सबसे बड़ी अर्चन तो कॉंग्रिस की ओर से ही लगाई जाएगी क्योंकि ममताब एनरजी विपक्षी दलो के एक जुट करने के लिए आगे बढ़ती हैं तो ये कॉंग्रिस के नेतित के लिए सीधी चुनौती होगी कॉंग्रिस विपक्षी नेतित के कमान किसी सूरत में अपने हाथ से निकलने नहीं देना चाहेगी क्योंकि ऐसा हुआ तो पार्टी के सियासी जमीन और कम पड़ जाएगी राजियों में लगातार हो रही हार के बावजूद कॉंग्रिस का राश्ट्रे स्तर पर बचा स्वरूप और संग्छनात्मक धाचा ही उसकी सियासी गठी जोड को बचाए हुए है ऐसे में जाहिर है जब विपक्षी नियत्यत की कमान कॉंग्रिस के हाथ से निकल जाएगी तब पार्टी के लिए अपनी बची कुछी सियासी जमीन बचाना भी मुश्किल होगा कॉंग्रिस इस हकीकत से वाकिफ है और इसलिए राश्ट्रे स्तर पर विपक्षी सियासत में दीदी की पूरी भूमिका की तरफतारी करनी के बावजूद पार्टी यही प्रियास करेगी कि विपक्षी राजनीती की कमान किसी शेत्रिय दल के नेता के हाथ में ना चली जाए बियरो रिपोर्ट, म्यूस्पल इंडिया तो ममता दीदी के सर पर ताज जरूर सच गया लेकिन रहा असान नहीं है क्योंकि ममता बेनर्जी के राष्ट्रे कॉंग्रिस पाची प्रमुक्षिरत पवार से बहतर रिष्टों को देखते हुए इस बात की चर्चाएं भी शुरू हो गई हैं ये दोनों कुछ और बड़ी शेत्रिय दलों के नेताओं के साथ मिलकर राष्ट्रे स्तर पर विपक्षी राज़ूति की कमान गैल कॉंग्रिसी दलों के हाथ में सौपने का कॉंग्रिस नेतर्ज पर दवाब बना सकते हैं लेकिन राज्य में श्रेत्री दलों की अपनी राज़ूतिक सीमाएं और जरुतों को देखते हुए ये इतना भी आसान नजर नहीं आता पवार के मामले में ही देखा जाए तो उनकी संबंदता महाराष्ट की राज़ूति में अपनी जगाब बनाए रखी हुए कॉंग्रिस के साथ उनका बीते दो दश्रक से जारी गड़ बंदन इसमें सबसे एहम है सो अभाविक रूप से पवार एक समय से जादा कॉंग्रिस को दर्किनार कर ममता के लिए महाराष्ट में अपनी सियासत को दाव पर लगा देंगे इसकी संब्भाबना कम भी है ऐसा तमिलनाडों में देखने को मिल सकता है क्योंकि द्रुमुक नेता, स्टालिन और ज्छाखन मुक्ती मोचा नेता हेमन सोरेन दीदी से सानबूती रखनी के मावजूर कॉंग्रिस की अंदेखी नहीं कर सकते हेमन कॉंग्रिस के साथ गड़बंदन सरकार चला रहे है तो पहली बार मुक्खे मंतरी बनने जा रहे स्टालिन को भी कॉंग्रिस के समर्थन की जुरत है इसी तरह दीदी का मजबूत नैतिक समर्थन करती रही राज़त भी बिहार की अपनी सियासत को पहली प्राक्निक्ता देगी बेशक राष्टे स्तर पर मम्ता को विपक्ष का चहरा बनाने की मुहिम को एस्पी नेता, अखिलेश यादव, दिले के मुख्य मंतरी, अर्विन के जुवाल और तिलांगिना के मुख्य मंतरी के चंदर शेकर राव का मजबूत समर्थन मिल सकता है वो इसलिए कि इन सभी नेताओं के दीदी के साथ अच्छे सम्मन्ध है साथी अपने-पने सुबों में कॉंग्रेस इनकी सियासत को किसी तरह प्रभावित नहीं करती हालाकि इसमें कोई शक नहीं है कि राष्टे स्तर पर विपक्षी नेता की कमान मिले शाहे ना लेकिन ममता पूरे विपक्ष को एकजुट करने की अपने प्रयासों को कई गुना तेज करेंगी दीदी को बंगाय चनाप के दरान बीजेपी के उचे नेतुट के साथ के इंद्री एजंसियों के तापर तोड़ हमलों का जिस तरह सामना करना पड़ा है उसे देखते हुए बेस में कोई गुनजाई शोड़ेंगी इसकी संभाना कभी नहीं की जा सकती तो सत्ता के गलियारों में सियासत की चमक भली ही ज्यादा दिखे लेकिन उसके पीछे की जो कहानी होती है वो बड़ी दल्चस्प होती है और शायद बंगाल के सियासी कहानी भी कुछ यही कैसी है आज भारत एक नाइन में बस इतना ही कल फिर होंगे हाजर किसी नई मुद्वे के साथ तक तक के लिए देजे मुझे इजासत नमस्ता